एक गांव के बाहर सड़क किनारे खेतों पर शाम का समय था, अंधेरा हो रहा था। लोगों का आना जाना अब गांव के बाहर बंद हो चुका था। गांव के बाहर जब बंद हो जाता है, लोगों का आना जाना, अंधेरा हो जाता है, तो ज़्यादातर कुछ शराबी बाहर खेतों में बैठकर शराब पिया करते हैं, शराब का आनंद लिया करते हैं। इसी तरह से एक मामा और भांजे दोनों गांव के बाहर खेत की पगडंडी पर बैठे हुए शराब का आनंद ले रहे थे। तभी वह बतियाते बतियाते भांजा कुछ ऐसा कहता है जिससे मामा बेकाबू हो जाता है। भांजा शराब पीते पीते मामा से कहता है कि मामा, मामी बहुत ही सुंदर है, बहुत ही खूबसूरत है, कटीला बदन है और उसको देखकर मैं तो मदहोश हो जाता हूँ। यह बात जैसे ही मामा सुनता है, भले ही वह नशे में था, वह आपे से बाहर हो जाता है और भांजे को गाली देने लगता है। लेकिन भांजा इतने में ही अपने गले से गमछा निकालकर मामा के गले में लपेटकर और गमछे से उसकी हत्या कर देता है और उसको वहीं पर डाल करके अपने घर आ जाता है। दोस्तों, आखिर क्यों हुआ था यह मामला, क्या था इसके पीछे का राज, पूरी जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं सुदेश कुमार और Tirchhi Baat चैनल में आपका स्वागत है। यह घटना उत्तराखंड के kashipur की है, जहां पर ब्रजमोहन नाम का एक शख्स रहा करता है। चार साल पहले उसकी शादी हुई है, पत्नी का नाम प्रीति है। चार साल गुजरने के बाद दो बच्चे हो जाते हैं और उसकी जो पत्नी है प्रीति, वह और भी ज़्यादा उसके अंदर निखार आ जाता है उसकी खूबसूरती के अंदर। जो ब्रजमोहन है वह नौकरी पर जाया करता है, वहाँ से कुछ कमा कर लाता है, अपने परिवार का भरण पोषण करता है। ब्रजमोहन अपनी पत्नी को लेकर वहीं पर अपने ही गांव में अपने परिवार की साइड में ही दूसरे घर में रहा करता है। अकेले रहते हैं पति पत्नी और बच्चे। अब इनका एक भांजा भी होता है जिसका नाम होता है सौरभ, जो कि दो किलोमीटर दूर उसका घर है। वह सौरभ इनके घर पर आ जाया करता है कई बार और वहाँ पर आकर इनसे मिल लिया करता, खाना वगैरह भी इनके घर पर ही खा जाया करता है। अब एक दिन क्या होता है, जो ब्रजमोहन होता है उसके पाँव में चोट लग जाती है। पाँव में चोट लगने की वजह से वह नौकरी छोड़ देता है और घर पर इलाज करवाने लगता है। अभी उसका पाँव पूरी तरह से ठीक भी नहीं हुआ था, नौकरी वह छोड़ चुका था और वह शराब पीने लगता है दर्द को कम करने के लिए। कुछ तो शराब पहले भी पिया करता था और अब वह शराब कुछ ज़्यादा ही पीने लगता है, एक तरह से शराबी बन जाता है। उसकी पत्नी प्रीति उससे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, कहती है वैसे ही नौकरी ख़त्म हो गई और अब घर में पैसा भी ज़्यादा नहीं है और तुम बचे कुचे जो भी पैसा है उसको तुम शराब में खर्च कर देते हो, हम कैसे जिएंगे। इधर जो इनका भांजा होता है सौरभ, वह आने लगता है। वह मामी की तरफ देखता है और मामी की तरफ आकर्षित हो जाता है, क्योंकि उसकी मामी और भी जवान दिखाई देने लगी थी शादी के बाद, बच्चे होने के बाद। वह मामी की तरफ दूसरी निगाहों से देखता और जो, अ, उसका मामा होता है शराब पीकर घर आकर जल्दी सो जाया करता। मामी अकेली घर में तन्हा और तरसती रहा करती पति से मिलने के लिए, लेकिन पति शराब के नशे में चूर होकर सो जाया करता है। अब इसी बात का फ़ायदा उठाकर जो भांजा सौरभ होता है मामी की तरफ तरसती निगाहों से देखता है और उसकी मामी भी उसकी तरफ नोटिस करती है, क्योंकि जवान भांजा था।
अब दोनों की नज़रें मिल जाती हैं। सौरभ अब शराब घर पर ही ले आता है अपने मामा को पिलाने के लिए। मामा को शराब पीने के लिए दे देता है और मामी की तरफ इशारे करने लगता है, उल्टे सीधे मजाक करने लगता है। मामा बेहोश हो जाता है शराब पीने के बाद और उसके बाद मामी और भांजे के मजाक चला करते हैं। मजाक मजाक में ही अब भांजा मामी से कुछ ऐसी बात कर बैठता है कि मामी अब उसके ऊपर मरने मिटने लगती है। भांजा कहता है कि अगर मैं तुम्हारा मेरे जैसा पति होता तो मैं तुम्हें कभी कष्ट नहीं होने देता मामी, जैसा मामा है ऐसा मैं नहीं होता। इस बात पर उसकी मामी मोहित हो जाती है और उसको अपने पास बुला लेती है और अब इन दोनों के एक दूसरे के साथ नैन मिल जाते हैं और संबंध बन जाते हैं। जो मामा है वह बेहोश पड़ा हुआ था नशे में। अब दोस्तों यहाँ पर एक बार संबंध बन जाते हैं तो रोज़ रोज़ सौरभ शराब लेकर आता और मामा को शराब पिलाकर नशे में धुत कर दिया करता। उसके बाद मामी और भांजे संबंध बनाया करते हैं। यह सिलसिला रोज़ रोज़ का चलता है तो पड़ोसियों को पता लगता है और फिर जो ब्रजमोहन है उसके घर वालों को साइड में पता लग जाता है। तो ब्रजमोहन के जो घर वाले हैं, सौरभ जो भांजा है उसको धमका कर भगा देते हैं कि तू यहाँ पर रोज़ रोज़ क्या करता है और यहाँ कर शराब पिलाता है। दोस्तों जो भांजा होता है घर से चला जाता है और जो घर वाले होते हैं वे ब्रजमोहन को बता देते हैं कि तुम्हारी पत्नी के अवैध संबंध तुम्हारे भांजे के साथ है, वह शराब पिलाकर तुम्हें उसके बाद तुम्हारी पत्नी के साथ वह गंदा काम करता है। अब ब्रजमोहन को यह बुरा लगता है, अभी तक पता नहीं था, उसको पता लग गया था। अब पत्नी की रखवाली और ज़्यादा करने लगता है और भांजे को गाली गलौज सुना देता है कि तुम मेरे घर में आया, मैंने तुझ पर विश्वास किया, तुमने ऐसा कृत्य किया। भांजा अब अपने घर पर रहता है। मामी और भांजे दोनों अकेले हैं, इनकी रखवाली की जा रही है, दोनों तन्हा हैं, मिलना चाहते हैं लेकिन मिले तो मिले कैसे। अब दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जो मामी होती है अपने भांजे सौरभ से कहती है कि अब तुम्हें एक ऐसा काम करना होगा जिससे हमारा मिलन हो सके, तुम्हें अपने मामा को ब्रजमोहन को मारना होगा, उसके बाद हम दोनों एक हो सकते हैं। जो सौरभ होता है वह कहता मैं मामा को कैसे मारूंगा, वह तो मुझसे बात भी नहीं करता है। तो मामी उसको ऐसी तरकीब बताती है। दोस्तों तरकीब ऐसी होती है, जो सौरभ होता है ब्रजमोहन के पास फ़ोन करता है और उससे माफ़ी मांगने लगता है कि मामा मुझे माफ़ कर दो, मुझसे गलती हो गई, आज के बाद ऐसा कभी नहीं होगा, लेकिन तुम मुझे माफ़ कर दो। अब ब्रजमोहन उसको माफ़ कर देता है, सीधे स्वभाव का था। अगले ही क्षण सौरभ कहता है कि मामा मैं तब मानूंगा कि तुमने मुझे माफ़ कर दिया, आज हम पार्टी करेंगे, एक साथ शराब पियेंगे और बाहर गांव से बाहर आ जाओ। जो ब्रजमोहन है शराब का आदी था, अब वह ज़्यादा नहीं सोचता है, सीधा चल देता है। शाम का सन्नाटा था, सांझ का सन्नाटा जिसे बोलते हैं। गांव के बाहर सौरभ शराब लेकर बैठा हुआ था और अब वहाँ पर जो मामा ब्रजमोहन है वो भी पहुँच जाता है। सौरभ पहले तो दोबारा माफ़ी मांगता है, उसके बाद इनकी महफिल जमती है, दोनों शराब पीने लगते हैं और फिर सौरभ भांजा कहता है, मामा तुम्हारी जो पत्नी है मेरी मामी बहुत ही सुंदर लगती है मुझे और मन तो ऐसा करता देखता चला जाऊं।
इस बात के ऊपर उनके बीच में झगड़ा होता है और सौरभ अपने गमछे को निकालकर अपने मामा के गले में लपेटकर उसको जान से मार देता है तड़पा तड़पा कर। उसके बाद वह घर आ जाता है, मामी के पास फ़ोन करता है कि काम तमाम हो गया है, अब हम दोनों को एक होने से कोई भी नहीं रोक सकता। मामी बड़ी खुश होती है। लेकिन दोस्तों, सुबह जैसे लाश मिलती है बृजमोहन की तो पुलिस आती है, पुलिस मामले की छानबीन करती है और फिर गांव के कुछ लोग पुलिस को देते बताते हैं कि इसकी पत्नी प्रीति के साथ इसके भांजे सौरभ का अफेयर था, कुछ दिनों से इनकी लड़ाई चल रही थी, हो सकता है उसने ही इसको मार दिया हो। और जो पुलिस होती है प्रीति की कॉल डिटेल्स चेक करती है और भांजे की कॉल डिटेल्स चेक की जाती है, तो भांजे की जब सीरियल लोकेशन निकाली जाती है तो बृजमोहन के पास ही खेतों में बोल रही थी उस टाइम जब हत्या हुई थी। और इधर जो प्रीति है उसके पास भांजे का उसी समय फ़ोन आया था और उसने जो ये बात कही थी कि काम हो गया है। अब इन दोनों को उठा लिया जाता है, सख्ती से पूछा जाता है, दोनों जुर्म की हामी भर देते हैं कि हमने ही हत्या की है, हमारे प्यार के बीच में आड़े आ रहा था। उसके बाद इन दोनों को उठाकर जेल में डाल दिया जाता है। दोस्तों, यहाँ पर एक अवैध संबंधों के चलते हुए दो बच्चे अनाथ हो गए और पति बृजमोहन की जान चली गई और पत्नी प्रीति और अपने भांजे सौरभ प्रेमी के साथ अब जेल में रहेगी। क्या प्यार हुआ? ये प्यार नहीं था दोस्तों, ये हवस था। दोनों ही मामी और भांजे अपनी वासना को पूरा करने में लगे हुए थे और नाम दे रहे थे प्यार का। अब उन बच्चों का क्या होगा जो दो बच्चे अनाथ रह गए? दोस्तों, ऐसे मामलों में बच्चे अनाथ रह जाते हैं, यानी कि बच्चों की ज़िंदगियां भी बर्बाद हो जाती हैं। किसको माँ बाप कहें और जो चीज़ वह माँ बाप से मांग सकते हैं, कह सकते हैं, वो किसी रिश्तेदार से नहीं कह सकते। बच्चों को कोई रिश्तेदार पालेगा लेकिन उनके साथ वह माँ बाप की तरह नहीं रह पाएंगे। दोस्तों, इस तरह के कांड हो जाते हैं समाज के अंदर, थोड़ा सा सावधान रहें, सतर्क रहें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसको शेयर ज़रूर कर दिया करें। अगला प्रोग्राम जल्दी फिर से लेकर आऊँगा, तब तक आप खुश रहें। जय हिंद, जय भारत।